नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? दोस्तों, आज के वीडियो का विषय है बाइक के tyre को लेके कि बाइक के tyre को कब चेंज कर देना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके बाइक के tyre में सात आठ पंचर हो चुके हैं तो ऑलरेडी उसको चेंज कर देना चाहिए, या तो बाइक के tyre में कहीं कट पिट लगा हुआ है या कहीं से कटा हुआ है, तार दिख रहा है तो भी tyre को चेंज कर देना चाहिए। और दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे कि Tubeless tyre अच्छा है या ट्यूब tyre. तो दोस्तों, ट्यूब tyre में बस यही फ़र्क होता है और Tubeless tyre में कि ट्यूब tyre जब पंचर हो जाता है तो उसको जगह पे ही बनाना पड़ता है, उसको चला के अगर लेके जाएंगे तो दोस्तों tyre और ट्यूब दोनों फट जाती है। और Tubeless tyre का कैसा है, अगर वो पंचर हो गया तो दोस्तों उसको 35 से 40 किलोमीटर तक ऐसे चला सकते हो, उसके बाद में उसको पंचर बना सकते हो। और Tubeless tyre का जो पंचर बनाने की विधि होती है वो भी एकदम आसान तरीके से होती है, न तो tyre खोलने की ज़रूरत होती है, न तो इतना ज़्यादा मगजमारी कुछ करने की ज़रूरत होती है। अगर उसका किट आप रख सकते हो, गाड़ी में रखे हो तो आप खुद से भी Tubeless tyre का पंचर बना सकते हो। लेकिन दोस्तों, अगर ट्यूब tyre पंचर हो जाता है तो उसमें गाड़ी को लेके जाना मुश्किल हो जाता है, tyre वाले के यहाँ, पंचर वाले के यहाँ लेके जाओ, उसके बाद में tyre खोलना पड़ता है और उसका सब, ये सब ट्यूब tyre में प्रॉब्लम है। और दोस्तों, अब जानेंगे कि tyre में जो हवा का दबाव है वो किस प्रकार से, जो पॉइंट है उसको कैसे चेक करें, कितना दिन में चेक करें। तो दोस्तों, जब भी आपको लगे tyre में हवा कम है तब आप चेक कर सकते हैं। और उसका रही बात चेक करने का, जो हवा भरने की बात है, तो हवा भरने या चेक करना ज़्यादा से ज़्यादा बेटर रहता है कि जब tyre ठंडा रहता है, ऐसे टाइम पे बहुत ज़्यादा रनिंग करने के बाद tyre गर्म हो जाता है और ऐसे में अगर हवा चेक करेंगे तो हवा का जो दबाव होता है वो प्रेशर गेज से पूरी तरह से परफेक्ट नहीं मालूम पड़ता है। तो गाड़ी कम से कम चले, जैसे आप कहीं भी हो, जब गाड़ी ठंडी है चलने के बाद जब आप निकलते हो तो नज़दीक में जो पंचर की दुकान है वहाँ पे अगर हवा चेक करवाना है तो वहाँ पर चेक करवा सकते हैं। और कहीं जाना है अगर दोस्तों, बाइक लेके रवाना होना है तो सबसे पहले आपको tyre दोनों देख लेना है, एक बार नज़र डाल देना है। और tyre में जो उसके ग्रिप्स होते हैं उसके अंदर अगर पत्थर का टुकड़ा या कंकड़ या खीला कुछ भी अगर दिखे उसको निकाल देना चाहिए, उस तरह से उसका ध्यान रखना चाहिए। अब दोस्तों, tyre अगर चेंज करने की बात आ जाती है तो कौन सी company का tyre लगवाएं, ये सवाल हो जाता है। तो कौन सा भी company का tyre आप लगवा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि ये company का tyre अच्छा है, ये company का tyre अच्छा नहीं है। सारी कंपनियां जो tyre बनाती हैं सारी कंपनियों का tyre अच्छा ही होता है। और कुछ कंपनियां ऐसे हैं जो मार्केट में बहुत ज़्यादा चल रही है, उनका tyre लोग ज़्यादा पसंद करते हैं, तो आपकी पसंद का कोई भी tyre आप लगवा सकते हैं। तो दोस्तों, ये हो गई आज के tyre के बारे में जानकारी कि किस तरह से अपने बाइक का tyre का आप ध्यान रख सकते हैं। और दोस्तों, अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।